हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे उत्तराखंड के जो वन प्रबंधन है, वन आंदोलन है, उन सभी से रिलेटेड जितने भी यहाँ पे महत्वपूर्ण आपके क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, जो भी आपके महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, उन सभी को हम आज इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। चाहे वो कुमाऊँ से रिलेटेड हो, गढ़वाल से रिलेटेड हो, या फिर जो पृथक उस समय टिहरी रियासत थी उसके भी वन आंदोलन, वन प्रबंधन, सभी को हम यहाँ पे कवर करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो सीरीज़ है हमारी, ये है हमारी uttarakhand gk बुक वाइज, और अजय रावत जी की जो बुक है उत्तराखंड का समग्र राजनीतिक इतिहास, उसे हम कवर कर रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपने अभी तक जो प्रीवियस वीडियो है सीरीज़ के उनको देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके आप उनको देख सकते हैं। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि वनों के प्रबंधन को लेकर जो पहला प्रयास किया था वो किसने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बन सकता है। तो वन प्रबंधन को लेकर जो पहला प्रयास किया वो विलियम ट्रेल ने किया था। आपको पता है ट्रेल कुमाऊँ के दूसरे कमिश्नर थे। विलियम ट्रेल ने 1826 में साल वनों की जो कटाई है उसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था। तो प्रश्न बन सकता है ट्रेल ने किस वर्ष साल वृक्ष के जो वन होते हैं उनके ऊपर कटाई पे प्रतिबंध लगाया? 1826 के अंदर। इंपॉर्टेंट है। अगला जो यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है कि जब बाद में हेनरी रैमजे कुमाऊँ कमिश्नर बने 1856 में, तो जैसे ही ये कमिश्नर बने तो इन्होंने तुरंत क्या करा, ठेकेदारी प्रथा को समाप्त करा दिया। ठीक है, तो ठेकेदारी प्रथा किसने समाप्त कराई? हेनरी रैमजे ने करवाई 1858 के अंदर। ठीक है, और बाद में जाके हेनरी रैमजे ने ही वन बंदोबस्त किए। तो अगर आपको प्रश्न बनता है उत्तराखंड का पहला वन बंदोबस्त किसने किया था, हेनरी रैमजे ने 1861 के अंदर। तो हेनरी रैमजे साहब को ये दो बातें याद रखनी है, पहला ठेकेदारी प्रथा इन्होंने समाप्त कराई और दूसरा 1861 में इन्होंने वन बंदोबस्त यहाँ पर किए। ठीक है, एक और चीज़ आपको याद रखनी है, इसी प्रश्न को इस तरीके से भी पूछा जाता है कि हेनरी रैमजे ने तराई भाबर के वनों की रिपोर्ट कब तैयार करवाई, तो वो रिपोर्ट भी इन्होंने 1861 में ही तैयार करवाई। ठीक है, दोनों एक ही प्रश्न है, आपको बस याद रखना है कब इन्होंने ये बंदोबस्त किया। इसके बाद हेनरी रैमजे के ही शासनकाल में ही जो वन विभाग है, वन विभाग की स्थापना की गई 1864 में। तो प्रश्न बनता है जो वन विभाग है इसकी स्थापना कब की गई? 1864 में की गई। और इसके जो प्रथम महानिरीक्षक बनाए गए वो बनाए गए डिट्रिच ब्रैंडिस। ये आपको याद रखना है, डिट्रिच ब्रैंडिस जो थे ये कहाँ के थे? ये जर्मनी के थे। ठीक है, तो जर्मन के ये थे, जर्मन से ये रिलेटेड थे और वन विभाग के ये पहले महानिरीक्षक थे। ठीक है, और बाद में इन्हीं के सिफारिशों पर जो ये डिट्रिच ब्रैंडिस थे वन विभाग के महानिरीक्षक, इनकी सिफारिश पर अगले ही साल वन अधिनियम पारित किया गया। तो प्रश्न बनते हैं दो प्रश्न, पहला वन विभाग की स्थापना 1864 के अंदर, ठीक है, और वन अधिनियम कब आया? तो वन अधिनियम आया 1865 में। दो बातें याद रखना, जो पहला वन अधिनियम आया यह 1865 में आया, बाद में इसकी कुछ जो कुछ कमियां थी उनको दूर करने के लिए अखिल भारतीय वन अधिनियम एक और आया जो आया 1878 के अंदर। तो आपको दोनों साल याद रखने हैं, पहला अधिनियम 65 में, दूसरा अधिनियम 78 में। ठीक है, चले इसके बाद गढ़वाल और कुमाऊँ के अंदर अलग-अलग वन विभाग की भी स्थापना की गई। पहले तो ओवरऑल कर दी, पूरे भारत के अंदर एक वन विभाग की स्थापना कर दी। अब यहाँ पे गढ़वाल और कुमाऊँ के अंदर पृथक रूप से वन विभागों की स्थापना की गई। तो पूछा जाता है कुमाऊँ के अंदर पृथक वन विभाग की स्थापना कब की गई? ये की गई अठारह सौ अड़सठ के अंदर। और गढ़वाल के अंदर कब की गई? तो गढ़वाल के अंदर की गई अठारह सौ उनहत्तर के अंदर। आगे जाके टिहरी में भी वन विभाग की स्थापना की गई, उसको अभी हम आगे देखते हैं, ठीक है। तो ये सारे अभी आपको जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूँ आपको इनको याद रखना है। वन अधिनियम कब आया? पैंसठ में आया। दूसरा अधिनियम कब आया? अठहत्तर में आया। कुमाऊं में वन विभाग की स्थापना अठारह सौ अड़सठ में और गढ़वाल में इसकी स्थापना हुई अठारह सौ उनहत्तर के अंदर। दोनों याद रखने हैं, ठीक है। इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए वो ये है कि चीड़ के वृक्षों से लीसा टीपना कब शुरू हुआ, यानी कि जो लीसा प्राप्त करते हैं ये चीड़ के वृक्षों से, अंग्रेज़ों ने ये निकालना कब से शुरू किया? तो 1890 से अंग्रेज़ों ने जो चीड़ के वृक्ष होते हैं वहाँ से लीसा लेना शुरू कर दिया। ये आपको याद रखना है, ठीक है। कब से शुरू किया? 1890 से। अगला पॉइंट, बेनाप भूमि को संरक्षित घोषित कर दिया। ये पॉइंट हमने कल भी देखा था जब हमने भूमि बंदोबस्त के बारे में बात करी थी। तो बेनाप भूमि जो होती थी उसको इन्होंने संरक्षित वन घोषित कर दिया, रिजर्व्ड भूमि उसको घोषित कर दिया अठारह सौ तिरानवे के अंदर। सभी अभी यहाँ पे जो भी आ रहे हैं फैक्चुअल क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको ईयर पूछे जा रहे हैं, तो लगभग हर क्वेश्चन के अंदर, हर पॉइंट के अंदर यहाँ पे ईयर दिए गए हैं, आपको उनको याद रखना है, ठीक है। अठारह सौ तिरानवे में इन्होंने ये कर दिया, लेकिन अगला साल जो है वो हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आई वन नीति। तो पहली वन नीति कब आई? ये आई अठारह सौ चौरानवे के अंदर। और इस वन नीति के तहत सरकार ने क्या किया, पहला काम किया कि वृक्षों की आठ प्रजातियों को आरक्षित वृक्ष घोषित कर दिया, इनके प्रति, कटाई के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया। तो पहला प्रश्न आपको याद रखना है, क्या यह प्रश्न है यहाँ पे कि सरकार द्वारा जो आठ प्रजातियां हैं, अलग-अलग वृक्षों की कुछ आठ प्रजातियां रही होंगी, उनको सरकार ने रिजर्व्ड ट्रीज घोषित कर दिया, यानी कि आरक्षित वन घोषित कर दिया, आरक्षित वृक्ष घोषित कर दिया। कब? अठारह सौ चौरानवे की जो वन नीति आई थी, ठीक है। साल भी पूछा जा सकता है कब किया, तो अठारह सौ चौरानवे में। इसके अलावा इन्होंने क्या किया, इस वन नीति के तहत संरक्षित वन हेतु अलग से कुछ नियम इन्होंने यहाँ पे बना दिए, संरक्षित वन हेतु, ठीक है। धारा 32 यहाँ पे लागू कर दी गई। तो प्रश्न बन सकता है धारा 32 का संबंध किससे है? ये जो वन नीति है अठारह सौ चौरानवे की, उसी से संबंधित है। धारा 32 के तहत इन्होंने क्या करा, अठारह सौ चौरानवे में मछली पकड़ने के ऊपर और शिकार खेलने के ऊपर इन्होंने प्रतिबंध लगा दिया। तो प्रश्न आपको याद रखना है, मछली पकड़ने और शिकार खेलने पर प्रतिबंध कब लगाया? अठारह सौ चौरानवे के अंदर। किस धारा के तहत लगाया गया? धारा 32 के तहत। एक और चीज, दो क्वेश्चन है। देखिए, अगर सिर्फ पूछेगा प्रतिबंध कब लगाया तो आप बताएंगे अठारह सौ चौरानवे, लेकिन अगर पर्टिकुलर किसी जगह का नाम देके पूछेगा नैनीताल में बिना लाइसेंस मछली पकड़ने पर को अवैध कब घोषित किया गया, तो नैनीताल पर यह लगाया गया 1902 में। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगर पूछेगा ओवरऑल कब लगाया गया ये प्रतिबंध, अठारह सौ चौरानवे के अंदर, ठीक है। हालांकि बाद में 1900 में जो बड़े-बड़े अधिकारी होते थे उनको इस प्रतिबंध से छूट दे दी गई थी, ठीक है। तो वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको ये याद रखना है प्रतिबंध लगा चौरानवे में, लेकिन नैनीताल के अंदर जो अवैध इनको घोषित किया गया, नैनीताल पे जब इनको प्रतिबंध लगाया गया ये 1902 में लगाया गया, ठीक है। दोनों बातें हैं, दोनों अलग-अलग बातें हैं, आपको याद रखनी है, ठीक है। कई बार ऐसे भी एग्जामिनर कर सकता है, यहाँ पे नैनीताल ना देकर आपको नैनीताल का कोई भी ताल दे देगा, जैसे पूछेगा सात ताल के ऊपर मछली पकड़ने पे अवैध घोषित कब किया, या भीमताल में मछली पकड़ने पे अवैध घोषित कब किया, एक ही बात है, ठीक है। चलें उसके बाद देखिए सीरियल वाइज मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद इन्होंने क्या करा, अगले साल 1903 में जो संरक्षित वन थे उनको दो भागों में बांट दिए, खुले वन और बंद वन। तो प्रश्न बन सकता है अंग्रेजों के द्वारा जो संरक्षित वन है उनको दो भागों में कब बांटा गया, 1903 के अंदर, ठीक है। एक को खुले वन के अंदर कर दिया गया और दूसरे वनों को बंद वनों का दर्जा दे दिया गया। इसके बाद जो हमारे लिए अगला इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है दूसरा वन बंदोबस्त। पहला वन बंदोबस्त अभी मैंने आपको बताया 1861 में हेनरी रैमजे ने किया, ठीक है। दूसरा वन बंदोबस्त हुआ 1911 के अंदर, ठीक है। 1911 से लेकर 17 के बीच में यह वन बंदोबस्त हुआ और इस वन बंदोबस्त को किया स्टीफी और नेल्सन ने। तो आपको प्रश्न याद रखना है, उत्तराखंड के अंदर जो दूसरा वन बंदोबस्त हुआ 1911 से 17 के मध्य, ये किसने किया? ये किया स्टीफी और नेल्सन ने, ठीक है। और इसके तहत क्या किया इन्होंने, जो गांव वाले थे, जो वहाँ पे ग्रामीण इलाके थे, उनकी भूमि को भी संरक्षित वन में घोषित कर दिया, जिसके कारण बहुत ज़्यादा यहाँ पे असंतोष फैल गया। इसीलिए प्रश्न भी बनता है कि किस वर्ष कुमाऊँ के अंदर या गढ़वाल के अंदर व्यापक वन आंदोलन हुए, तो 1911 से 17 के मध्य में ही जब ये भूमि बंदोबस्त चला, इसी बीच में बहुत सारे आंदोलन यहाँ पे वनों से संबंधित हुए, क्योंकि इन्होंने क्या किया, जो गाँव वालों की ज़मीन थी उनको भी जंगली ज़मीन घोषित कर दिया, ठीक है, रिजर्व्ड ज़मीन उसको घोषित कर दिया। तो आंदोलन बढ़ने लगे और जब 1921 के अंदर जब कूली बेगार प्रथा को समाप्त किया गया जनवरी 1921 के अंदर, तो आंदोलन को फिर और ज़्यादा आप बोल सकते हो कि ऊर्जा मिल गई, क्योंकि उन्होंने देख लिया कि अगर हम एक हो गए तो फिर हमें सफलता यहाँ पे मिल सकती है। तो जनवरी 1921 में यहाँ पे कुली बेगार प्रथा समाप्त हुई। फरवरी 1921 के अंदर बागेश्वर के अंदर बद्रीदत्त पांडे जी ने अपना भाषण दिया। अपने भाषण के अंदर उन्होंने कहा कि पहले जब जंगल होते थे जो हमारे, वहाँ से टिनों के हिसाब से घी निकाला जाता था, लेकिन अब लीसा निकाला जा रहा है, इसीलिए अब आपको क्या करना पड़ेगा, अंग्रेज़ों के खिलाफ होना पड़ेगा। तो पूरा मतलब आंदोलन का माहौल वहाँ पे बनाने लगे, ठीक है। इसी के तहत जब आंदोलन ज़्यादा बढ़ने लगे तो मोहन सिंह मेहता की यहाँ पे गिरफ्तारी हो गई। तो आपको ध्यान रखना है, पहले व्यक्ति उत्तराखंड के जो गिरफ्तार हुए, जो जेल गए, वो कौन थे? मोहन सिंह मेहता।
इनकी गिरफ्तारी किस धारा के तहत हुई? तो धारा 107 के तहत इनको गिरफ्तार किया गया था। बागेश्वर से इनका संबंध था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इनकी गिरफ्तारी होती है मार्च 1921 के अंदर, ठीक है। कब होती है इनकी गिरफ्तारी? मार्च 1921 में, ठीक है। इसके अलावा वन आंदोलन के दौरान दुर्गा देवी की भी गिरफ्तार किया गया, इनको वन अग्नि, वनों के अंदर आग लगाने के लिए इनको गिरफ्तार किया गया। ये संबंधित थी अल्मोड़ा के सोमेश्वर से, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है मोहन सिंह मेहता कहाँ के थे? ये बागेश्वर के थे। दुर्गा देवी वन आंदोलन के लिए जेल जाने वाली पहली महिला उत्तराखंड की कौन है? दुर्गा देवी। 1921 में इनको गिरफ्तार किया गया, ये अल्मोड़ा की थी, सोमेश्वर की, ठीक है। दोनों बातें आपको याद रखनी है। इसके बाद जब देखिए मार्च में ही मोहन सिंह मेहता की गिरफ्तारी हो रही है 1921 के अंदर, हालाँकि बाद में उनको छोड़ दिया गया था कुछ जुर्माना उर्माना लगाकर, लेकिन अगले महीने में सरकार को लग गया कि आंदोलन जो है काफ़ी ज़्यादा फैल रहा है, ठीक है। तो सरकार ने लोगों को शांत करने के लिए एक कमेटी का गठन किया अगले महीने, यानी कि 13 अप्रैल 1921 को। अगले महीने एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी, ठीक है। फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी बनाई क्यों गई थी? देखिए जो भी आंदोलन चल रहे थे उन लोगों को शांत करने के लिए उनको बोला गया कि आपकी जो भी दिक्कत है, आपकी जो भी प्रॉब्लम है, आप आएँ इस कमेटी को बताएँ। तो लोगों का जो असंतोष था उसको शांत करने के लिए इस कमेटी का गठन किया गया। तो प्रश्न बनता है डायरेक्टली, डेट सहित आपको पूछी जाती है, फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन कब किया गया? 13 अप्रैल 1921 को। इसके अध्यक्ष कौन थे? पी विंडम, पर्सी विंडम इसके अध्यक्ष थे। पर्सी विंडम उस समय कुमाऊँ कमिश्नर थे, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है कि जब आंदोलन यहाँ पे चल रहे थे तो असहयोग आंदोलन के दौरान, क्योंकि 1921 में बहुत ही महत्वपूर्ण आंदोलन चला था पूरे भारत के अंदर, असहयोग आंदोलन, तो उस समय कुमाऊँ कमिश्नर कौन थे? पर्सी विंडम, ठीक है। तो इनकी अध्यक्षता में इस कमेटी का गठन किया गया, फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी। क्यों गठन किया गया वो मैंने आपको बता दिया। इस कमेटी ने जो अपनी रिपोर्ट दी, इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट अक्टूबर 1921 को जमा करा दी, यानी कि जो प्रांतीय सरकार थी उस समय सरकार के पास इन्होंने अपनी रिपोर्ट देनी थी। अक्टूबर 1921 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी और फिर कुछ इन्होंने सिफारिशें करी, यानी कि सिफारिशों में इन्होंने क्या करा, जो कुछ रूल्स थे, कुछ रूल्स को इन्होंने थोड़ा सा सॉफ्ट कर दिया गाँव वालों के लिए ताकि उनका गुस्सा थोड़ा सा कम हो जाए। जो इनकी सिफारिशें थी या जो इनके सुझाव थे वो लागू कब से हुए, आपको डेट याद रखनी है, 15 मार्च 1922, यानी कि ठीक एक साल बाद इनके जो नियम लागू थे वो यहाँ पे लागू कर दिए गए, जो इनके सुझाव थे, सिफारिशें थी कमेटी के गठन होने के बाद, ठीक है। तीन डेट आपको याद रखनी है। पहली डेट कमेटी का गठन, दूसरी डेट कमेटी ने रिपोर्ट कब दी, तो अक्टूबर 1921 के अंदर इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी। डेट आप याद रख सकते हैं 28 अक्टूबर को, ठीक है। और ये लागू, जो इनकी रिपोर्ट पे सिफारिशें थी ये लागू हुई 15 मार्च 1922 के अंदर, ठीक है। चले अगला यहाँ पे जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो ये है कि ग्रीवेंस कमेटी की तीन जिला समितियों में बांटा गया। जो पहले पूरे उत्तराखंड के लिए ग्रीवेंस कमेटी बनाई गई थी कि सबकी समस्याओं को एक ही कमेटी सॉल्व करेगी, बाद में 1938 के अंदर इन्होंने क्या करा, ग्रीवेंस कमेटी को जिला समिति के, जिला कमेटी के रूप में बांट दिया, यानी कि हर जिला की अब एक कमेटी होगी। तो तीन जिला कमेटियों में इसको बांटा गया। अल्मोड़ा के लिए एक अलग सी फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी बनाई गई, नैनीताल की अलग और गढ़वाल की अलग, ठीक है। ये बनाई गई 1938 में और इनकी जो रिपोर्ट थी ये आई उन्नीस सौ उनतालीस के अंदर, ठीक है। तो एक फैक्ट है, आपको याद रखना है। इसके बाद हम बात करते हैं वन पंचायतों के बारे में। देखिए, जब फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन हुआ तो वहीं पे ये सुझाव भी आया कि वन पंचायतों का गठन होना चाहिए, ठीक है। 1922 में जब उनकी सिफारिशें लागू हो गई, उसके बाद साल आया 1925, ठीक है। 1925 में सरकार ने यह निर्णय लिया कि हम वन पंचायतों का गठन करेंगे। निर्णय कब लिया गया? 1925 के अंदर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद इन्होंने क्या करा, 1931 में वन पंचायतों का गठन करा। तो प्रश्न बनता है उत्तराखंड के अंदर सर्वप्रथम वन पंचायतों का गठन कब किया गया? ये किया गया 1931 के अंदर, ठीक है। निर्णय सरकार ने लिया 1925 में हम करेंगे। फिर किसी व्यक्ति को जो उस समय थे उनको भेजा गया, मद्रास भेजा गया। बहुत लंबी कहानी है, वो हमारे लिए काम की नहीं है। हमारे जो इंपॉर्टेंट है वो है वन पंचायतों का गठन कब किया गया, 1931 में इसका गठन किया गया। इसका गठन किस आधार पर किया गया? तो जो जिला अधिसूचित अधिनियम है 1874, बहुत इंपॉर्टेंट अधिनियम है ये, इससे रिलेटेड कुछ बातें हैं, अभी करेंगे इनको, ठीक है। देखिए, इस अधिनियम की जो धारा 6 है उसके तहत वन पंचायतों का गठन किया गया। इससे रिलेटेड आपके दो प्रश्न बनते हैं। पहला, वन अधिनियम जो था ये जिला अधिसूचित अधिनियम, ये कब आया? ये आया 1874 में। और दूसरा बनता है इसी के तहत देखिए बहुत सारे रूल्स बनाए गए, बहुत सारे नियम बनाए गए उस समय कुमाऊँ के लिए, ठीक है, जिनको कहा जाता था कुमाऊँ रूल्स, ठीक है। तो इसके तहत बनने वाले नियमों को ही कुमाऊँ रूल्स कहा जाता था। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस अधिनियम को समाप्त कब किया गया, किसके तहत किया गया, ये इंपॉर्टेंट है, इसकी बात कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे। देखिए, यह जो अधिनियम था जिला अधिसूचित अधिनियम 1874, इसे इंडियन जो गवर्नमेंट एक्ट था 1935, उसके तहत इसको ख़त्म किया गया। वर्ष था 1937। अब आपको दो बातें याद रखनी हैं। अगर पूछेगा किसके तहत खत्म किया, 1935 का जो वन भारत का जो शासन अधिनियम था उसके तहत, ठीक है। कब खत्म किया गया? 1937 के अंदर, ठीक है। दोनों बातें याद रखनी है। अब आगे चलते हैं। देखिए, वन पंचायतों का गठन कर दिया 1931 में। जो चमोली वाला इलाका था वहां पे वन पंचायतों का गठन 1932 के अंदर किया गया। ये जो प्रश्न है आपको दो तरीके से पूछा जा सकता है। एक तो डायरेक्टली पूछेगा उत्तराखंड के अंदर वन पंचायतों का गठन कब किया, आप बताएंगे 1931। इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि उत्तराखंड के अंदर वन पंचायतों से संबंधित पहली नियमावली कब बनाई गई, तो ये भी 1931 में बनाई गई, ठीक है। देखिए, जब यहाँ पे उसके बाद क्या हुआ, उन्नीस सौ इक्कीस में फिर से वापस चलते हैं। वन में वन पंचायतों के बारे में बात करें, 1921 में फिर से वापस चलते हैं। अंग्रेज़ों ने फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन किया, ठीक है, लेकिन जो समय जो कुमाऊं परिषद थी, कुमाऊं परिषद गठित हो चुकी थी और एक सफलता भी हासिल कर चुकी थी कुली बेगार को समाप्त कराकर, ठीक है। तो कुमाऊं परिषद के अधिवेशन चल रहा था दिसंबर 1921 में और वहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत ने एक भाषण दिया और वहाँ पे उन्होंने कहा कि अगर अंग्रेज़ अभी हमारी जो छोटी-छोटी बातें हैं इनको मान भी लेते हैं, फिर भी हमें आंदोलन को कम नहीं करना है, हमें पूरा वन अधिकार चाहिए जो हमारा पहले था, ठीक है। और उन्होंने कुछ सुझाव वहाँ पे सरकार को दिए। पहला सुझाव उन्होंने दिया कि एक धारा थी उस समय, धारा 78, इसको ख़त्म किया जाए। धारा 78 क्या थी? धारा 78 ये थी कि जो भी व्यक्ति या जो भी गांव जिसको ये परमिशन है कि वो जंगल से जाके जंगल का जो सामान है, जंगल के जो पेड़ हैं, घास है, उनका इस्तेमाल कर सकता है, उसी व्यक्ति के ऊपर ये जिम्मेदारी थी कि वो जंगल की रक्षा भी करेगा। ये कहती थी धारा 78। लोगों ने इसी का दुरुपयोग किया, जिसको ऑर्डर थे, जिसके पास परमिशन थी, वही जाके वहाँ पे जाके दुरुपयोग करता था, अंधाधुंध कटाई कर देता था, जो भी उसका काम था। तो गोविंद बल्लभ पंत ने कहा ये धारा खत्म होनी चाहिए, शिकार खेलने पर मंजूरी दी जाए, अलग-अलग उन्होंने वहाँ पे सुझाव दिए। बाद में उन्हीं सुझावों को लेकर बद्रीदत्त पांडे ने अपने अखबार, जो उनका अखबार था शक्ति, उसमें एक उन्होंने संपादकीय छापा, जंगलात कैसे खुलेगा। तो ये यहाँ पे मैंने आपको बताया ताकि आपको याद रहेगा, इसलिए मैंने आपको इसके पीछे का बैकग्राउंड बताया। तो जंगलात कैसे खुलेगा इस नाम से, इस शीर्षक से अपने अखबार में जो छापने वाले अखबार थे वो कौन था? शक्ति। 1921-22 में ये छपा और बद्रीदत्त पांडे ने इसको छापा, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा ये जो शक्ति पत्र है इसी ने हर्षदेव औली को काली कुमाऊं का मुसोलिनी भी कहा था। तो प्रश्न बनते हैं, दो प्रश्न आपके यहाँ से बनते हैं। पहला प्रश्न बनता है काली कुमाऊं का मुसोलिनी किसे कहा जाता है? हर्षदेव औली को। किसने कहा था? शक्ति पत्र ने कहा था। काल जो हर्षदेव औली हैं इन्होंने ही इस क्षेत्र के अंदर, काली कुमाऊं का जो क्षेत्र है, चंपावत का जो क्षेत्र है, यहाँ पे वन आंदोलन का नेतृत्व किया था, ठीक है। चले इसके बाद बात करते हैं जो सल्ट क्षेत्र है अल्मोड़ा की साइड, वहां पे वन आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सल्ट क्षेत्र में वन आंदोलन का नेतृत्व पुरुषोत्तम उपाध्याय और लक्ष्मण सिंह अधिकारी ने किया था। दोनों बातें आपको याद रखनी है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए एक और चीज़ आपको यहाँ से याद रखनी है, उत्तराखंड के जो वन आंदोलन है इनसे रिलेटेड आपको याद रखनी है कि वन आंदोलन पर कवि गोरदा जो हैं, जिनका उपनाम गोरदा है, पूरा नाम है गौरीदत्त पांडे, तो इन्होंने एक कविता लिखी, कविता का नाम था वृक्षन को विलाप। तो प्रश्न बन सकता है वृक्षन को विलाप किसकी कविता है? गौरीदत्त पांडे की है, इनका उपनाम गोरदा है। कब लिखी थी इन्होंने? वन आंदोलन के दौरान लिखी थी। और यह किसमें लिखी गई थी, कौन सी कविता है ये? गढ़वाली है, कुमाऊनी है, कैसी है? तो ये कुमाऊनी कविता है, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको इनसे रिलेटेड याद रखनी है। तो देखिए यहाँ पे हमने बात करी वन पंचायतों के तक हमने ऊपर बात करी।
फिर इसको उन्नीस सौ सैंतालीस तक लेके चलते हैं। देखिए वन पंचायतों का गठन हुआ, उसके बाद लोग थोड़े शांत होने शुरू हो गए, ठीक है। लेकिन जब भारत छोड़ो आंदोलन यहाँ पे शुरू हुआ तो लोगों के अंदर फिर से गुस्सा तो था ही वन आंदोलन को लेकर, वनों के जो उनके ऊपर प्रतिबंध लगाए गए थे उसको लेकर। तो बेसिकली यहाँ पे ये माना गया कि उत्तराखंड के अंदर जो स्वतंत्रता आंदोलन चला उसका जो मेन कारण था, लोगों के अंदर जो मेन गुस्सा था उस आंदोलन से जुड़ने का, वो था वनों से ही रिलेटेड। अगर वन प्रबंधन अंग्रेजों ने यहाँ पे सही से किया होता तो शायद जो भारत छोड़ो आंदोलन था उसका भी प्रभाव यहाँ पर उतना नहीं मिलता, ठीक है। तो इसीलिए उसके बाद लोग भारत छोड़ो आंदोलन से और जुड़ते गए और स्वतंत्रता आंदोलन में फिर ज़्यादा वहाँ पे शामिल हो गए, ठीक है। तो ये था हमारा उत्तराखंड के अंदर जो प्रबंधन था, वन प्रबंधन और वन आंदोलन, उनसे रिलेटेड हमने बात करी, हमने वन पंचायतों की बात करी, हमने जो आ, बाकी जो बातें हैं फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी उसको हमने देखा। अब हम बात करते हैं टिहरी के अंदर जो वन प्रबंधन हुआ और वन आंदोलन हुए उनकी यहाँ पे हम बात करेंगे। इंपॉर्टेंट है, चलिए इनको देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुदर्शन शाह ने क्या किया, वनों को पट्टे पर दे दिया। किसको दे दिया? विल्सन को दे दिया। विल्सन जिसको पहाड़ी विल्सन भी कहते हैं, जिसको इसका पूरा नाम था फ्रेडरिक, फ्रेडरिक विल्सन, ठीक है। तो आपको प्रश्न बनता है सुदर्शन शाह ने किस वर्ष विल्सन को वन पट्टे पर दिए थे, लीज पर दिए थे? ये दिए थे 1840 में। 1840 से लेकर 1864 तक जो टिहरी के वन थे वो किसके पास रखे गए थे, गिरवी आप बोल सकते हो या लीज पर बोल सकते हो, ये दिए थे विल्सन को। आप मुझे कमेंट करके एक आंसर का क्वेश्चन का जवाब देंगे, ये जो विल्सन है इसकी जीवनी किसने लिखी है, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलें, तो विल्सन को दे दिया इन्होंने। और विल्सन ने फिर क्या किया, विल्सन ने पहली बार जल मार्ग से लकड़ियों की ढिलाई ढुलाई शुरू करा दी। अब इसने क्या करा विल्सन ने, देखिए पहाड़ थे यहाँ पे, अब यहाँ से जो अगर आप लकड़ी काटते हो, पेड़ काटते हो, तो लकड़ी को जो पेड़ है उसको यहाँ से दूसरी जगह का ट्रांसपोर्ट करना, उसमें खर्चा बहुत ज़्यादा आता था, साधन भी उतने नहीं थे। तो इसने क्या दिमाग लगाया, इसने पहाड़ी से नीचे फेंकना शुरू कर दिया लकड़ियों को। जो पेड़ काटता था उनको नदियों में बहा देता था, फिर आगे जाके उनको जो इसके लोग होते थे वो पकड़ लेते थे, ठीक है। तो ये काफ़ी सस्ता तकनीक थी क्योंकि कुछ ज़्यादा मेहनत करनी नहीं है, पानी अपने आप लेके जाएगा। तो जल मार्ग से लकड़ियों की ढुलाई सबसे पहले किसने शुरू करवाई, ये करवाई विल्सन ने, ठीक है। और इस प्रक्रिया से, इस तकनीक के द्वारा ये इतना अमीर बन गया कि इसने अपने नाम के सिक्के भी चलवा दिए। तो प्रश्न बनता है किस अंग्रेज ने अपने नाम के सिक्के चलवाए थे? फ्रेडरिक विल्सन ने। इसी को पहाड़ी विल्सन भी कहते हैं और जो इसके मजदूर थे, जो इसके अंडर में काम करते थे, वो इसको राजा विल्सन कहते थे, ठीक है। तो राजा भी कौन कहलाया? विल्सन कहलाया, क्योंकि इसने इतना पैसा यहाँ पर बना लिया था, ठीक है। तो अपने नाम के सिक्के और जल मार्ग की शुरुआत किसने करवाई? विल्सन ने।
अब आते हैं टिहरी वन विभाग की। देखिए 1864 तक जो टिहरी के वन थे वो थे किसके पास? विल्सन के पास। 1864 में उसका पट्टा खत्म हो गया। शासक उस समय कौन था टिहरी का? भवानी शाह। तो भवानी शाह ने क्या करा, उस समय सरकार को इन्होंने 1864 से लेकर 20 साल के लिए क्या करा, वनों को पट्टे पर दे दिया। अब विल्सन को नहीं दिया, अब सरकार को दे दिया, ठीक है। अठारह सौ चौरासी तक ये रहना था, लेकिन बाद में इनको एक साल के लिए बढ़ा दिया अठारह सौ पिचासी तक। तो अठारह सौ चौंसठ से लेकर अठारह सौ पिचासी तक जो टिहरी के वन थे ये किसके पास रहे पट्टे पे? सरकार के पास रहे। अब यहाँ पर देखिए, जब इनको अठारह सौ पचासी में वो पट्टा खत्म हुआ, फिर टिहरी रियासत को ये लगा, इन्होंने हालांकि पट्टे को आगे बढ़ा दिया था, ठीक है। पहले दस हज़ार वार्षिक लेते थे, बाद में बारह हज़ार रुपये वार्षिक लेने लगे, पट्टा आगे बढ़ा दिया। अब इन्होंने इसकी तरफ ध्यान देना शुरू करा कि वन जो हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो अठारह सौ पचासी में टिहरी के अंदर वन विभाग की स्थापना की गई। अभी हमने ऊपर बात करी, कुमाऊँ में वन विभाग कब बना? अठारह सौ अड़सठ में। गढ़वाल में कब बना? अठारह सौ उनहत्तर में। टिहरी में कब बना? टिहरी में बना अठारह सौ पिचासी के अंदर। तीनों आपको याद रखने हैं, ठीक है। लेकिन देखिए वन विभाग तो बना दिया, लेकिन जो व्यवस्थित रूप से वन प्रबंधन शुरू होना था ये शुरू हुआ अठारह सौ सत्तानवे से, ठीक है। तो व्यवस्थित रूप से वन प्रबंधन कब हुआ? अठारह सौ सत्तानवे से। इसमें जो महत्वपूर्ण योगदान दिया वो पंडित केशवानंद ने दिया। इनकी नियुक्ति की गई थी अठारह सौ सत्तानवे में टिहरी वन विभाग के अंदर, ठीक है। एक और चीज़ आपको याद रखनी है, जो ये केशवानंद है इसी ने अठारह सौ सत्तानवे में आकर टिहरी का पहला वन बंदोबस्त किया। तो अगर आपको प्रश्न बने टिहरी रियासत का पहला वन बंदोबस्त कब हुआ? अठारह सौ सत्तानवे में। देखिए दो प्रश्न हैं, पहला टिहरी में वन बंदोबस्त पहला अठारह सौ सत्तानवे में, लेकिन अगर भूमि बंदोबस्त पूछेगा तो आपको सुदर्शन शाह वाला बताना है अठारह सौ तेईस में। कंफ्यूज नहीं होना है कि वन बंदोबस्त तो पहले हो गया था अठारह सौ तेईस में, नहीं, जो अठारह सौ तेईस में हुआ वो भूमि बंदोबस्त था, और अठारह सौ सत्तानवे में जो होगा, जो ये करेगा केशवानंद, ये करेगा वन बंदोबस्त, ठीक है, ये आपको याद रखना है। गढ़वाल का पहला वन, जो उत्तराखंड का पहला वन, वन बंदोबस्त किसने किया था? रैमजे ने अठारह सौ इकसठ के अंदर। तो कंफ्यूज नहीं होना है, एक एक जैसे वर्ड है लेकिन आपको क्लियर करते हुए चलना है इनको, ठीक है। तो व्यवस्थित रूप से वन प्रबंधन शुरू हुआ अठारह सौ सत्तानवे में, वन बंदोबस्त किया केशवानंद ने। 1904 तक ये अपनी इस पद पर रहा, कार्यकाल इसका 1904 में खत्म हुआ। बाद में इसका जो उत्तराधिकारी आया वो आया पंडित सदानंद। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आप नाम याद रख सकते हो। केशवानंद के बाद किसको टिहरी वन विभाग में नियुक्त किया गया? तो पंडित सदानंद को। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है हमारे लिए टिहरी रियासत के अंदर वन आंदोलन से रिलेटेड, अभी हमने वन प्रबंधन की तो बात तो कर ली हमने कि पहले विल्सन को दिया, फिर सरकार को दिया, फिर वहाँ पे वन बंदोबस्त हो गया। अब हम बात करेंगे वन आंदोलन की जो टिहरी के अंदर चले। देखिए 30 मई 1930 को रवाई के अंदर एक घटना हुई जिसको बोला जाता है रंवाई कांड, जिसको तिलाड़ी कांड भी बोला जाता है। ये घटना हुई 30 मई 1930 को। डेट याद रखनी है आपको क्योंकि डायरेक्ट डेट भी पूछी जाती है। यमुना नदी के तट पर है, ठीक है। पर कई बार प्रश्न भी बन जाता है कि जो तिलाड़ी मैदान है कौन सी नदी के तट पर है, तो ये यमुना नदी के तट पर है।
इसे टिहरी का जलियांवाला बाग भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। टिहरी का जलियांवाला बाग किसको कहा जाता है? रंवाई कांड को। और जैसे जलियांवाला बाग में जनरल डायर था, उसी प्रकार टिहरी का जो ये जलियांवाला बाग है यहाँ पे जनरल डायर के रूप में था चक्रधर जुयाल, इसीलिए चक्रधर जुयाल को उत्तराखंड का जनरल डायर भी कहा जाता है। ठीक है, दोनों बातें याद रखेंगे। चलिए इसके बाद बात करते हैं इस समय जो महत्वपूर्ण व्यक्ति थे उनके बारे में, क्योंकि ये रंवाई कांड हुआ, यहाँ पे लोग घट-, जैसे जलियांवाला बाग हुआ था कि लोग एक पार्क के अंदर बैठे हुए थे, एक मैदान में बैठे हुए थे और वहाँ पे जाके जनरल डायर ने गोलियाँ चलवा दी, वही यहाँ पर हुआ। लोग तिलाड़ी मैदान में बैठे हुए थे और यहाँ पे चक्रधर जुयाल आया, उसने लोगों के ऊपर गोलियाँ चलवा दी। ठीक है, और लोग, अ, कुछ पेड़ में चढ़ गए, कुछ यमुना नदी में कूद गए। तो ये आपको याद रखना है कि इसी कांड में क्या हुआ था, जनरल डायर की उपाधि इसको दी गई थी। ठीक है, चलिए इस समय जो महत्वपूर्ण व्यक्ति थे वो कौन-कौन थे। एक व्यक्ति थे नरेंद्र शाह, क्योंकि नरेंद्र शाह उस समय टिहरी रियासत के शासक थे, लेकिन नरेंद्र शाह उस समय कहाँ थे? यूरोप पर थे। तो आपको याद रखना है तिलाड़ी कांड के वक्त नरेंद्र शाह टिहरी में मौजूद नहीं थे, वो यूरोप यात्रा पर थे। जो दूसरे इसके अंदर इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं वो आते हैं इसके डीएफओ। तो उस समय जो यहाँ के डीएफओ थे, जो वन अधिकारी थे, वो कौन थे? पद्मदत्त रतूड़ी यहाँ के वन अधिकारी थे, ये भी आपको याद रखना है। चले इसके बाद बात करते हैं एसडीएम। टिहरी के एसडीएम कौन थे उस समय? तो उस समय थे सुरेंद्र दत्त शर्मा। एक प्रश्न है जो आपने कमेंट करके बताना है, टिहरी के पहले एसडीएम कौन थे? ठीक है, तिलाड़ी कांड के समय तो सुरेंद्र दत्त शर्मा थे, आपने बताना है पहले एसडीएम कौन थे टिहरी के। ठीक है, दीवान कौन थे? चक्रधर जुयाल। जो भी हमने बात करी कि जनरल डायर इसको कहा जाता है, तो ये उस समय टिहरी रियासत का दीवान था। ठीक है, और जब यहाँ पे इसको पता चला चक्रधर जुयाल को कि इधर वन आंदोलन के बीच, वन आंदोलन लोगों के बीच बढ़ रहा है, लोग ज़्यादा असंतोष हो रहे हैं, तो इसने आंदोलन को दबाने के लिए थोकदार नियुक्त किया रणजीत सिंह को। तो प्रश्न बन सकता है, आपको ये चारों पद जो हैं याद रखने हैं। ठीक है, इन चारों के आपको पद याद रखने हैं। और देखिए इन दोनों की भी एक कहानी है, पद्मदत्त रतूड़ी और सुरेंद्र दत्त शर्मा की, इसलिए इनका आपको नाम याद रखना है। हुआ क्या, 20 मई 1930 को, यानी कि तिलाड़ी कांड से 10 दिन पहले इनकी और जो आंदोलनकारी थे इनके बीच बहस हो गई थी, गोलियाँ वहाँ पर चल गई थी। ठीक है, और उधर से भी कुछ लोगों ने पत्थर मारे, गोलियाँ चलाई, उसके अंदर ये एसडीएम था ये घायल हो गया था। ठीक है, ये दोनों वहाँ पर मौजूद थे, गोलियों का ऑर्डर दे दिया गया चलाने का, ये वहाँ पर घायल हो गया। बाद में इसी का बदला लेने के लिए 30 मई को चक्रधर जुयाल ने क्या करा, जो उस समय प्रांतीय सरकार थी, जो संयुक्त प्रांत था यूपी, वहाँ की सरकार से चक्रधर जुयाल ने अनुमति मांगी गोली चलाने की। ये कहा कि यहाँ पर टिहरी रियासत के अंदर विद्रोह हो रहा है, मुझे ऑर्डर दिया जाए गोली चलाने का। झूठ बोल दिया इसने, तो इसको गोली चलाने का ऑर्डर दिया। फिर इसने तीस तीस मई को जाके वहाँ पे गोलियाँ चलवा दी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। एक और चीज़ आपको याद रखना है, जब ये कांड हुआ तो इसके बाद इसके लिए जो रिपोर्टें बनाई गई कि इसमें कितने लोग मारे गए, तो जो टिहरी रियासत की रिपोर्ट आई उसमें ये बताया गया कि केवल चार लोगों को यहाँ पर उनकी मौत हुई है। तो काफ़ी कम आंकड़ा था, जाहिर है गलत इन्होंने बताया है, सही इन्होंने बिल्कुल भी नहीं बताया। इन्होंने बोला कि केवल चार लोग आए, जबकि जो अलग अलग लोग थे, किसी ने कहा 200 लोग यहाँ पे मारे गए, किसी ने कहा 300 लोग मारे गए, लेकिन टिहरी रियासत की रिपोर्ट में केवल चार लोगों को यहाँ पे मृत बताया गया। ठीक है, तो ये था तिलाड़ी कांड। आई होप आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं आज़ाद पंचायत की। आज़ाद पंचायत का ही गठन हुआ था उस समय, 1930 में ही हुआ था। आज़ाद पंचायत का जो गठन किया था ये दयाराम रवाल्टा ने किया था। ठीक है, आज़ाद पंचायत का ही संबंध है तिलाड़ी कांड से, इन्हीं की बैठक चल रही थी वहाँ पे। ठीक है, तो आज़ाद पंचायत का गठन किसने किया? दयाराम रवाल्टा ने किया। 1930 में ही टिहरी के अंदर एक समांतर सरकार की यहाँ पे स्थापना कर दी गई। समांतर सरकार यानी कि एक पैरेलल गवर्नमेंट, यानी कि जो ऑफिशियल्स हैं जैसे टिहरी नरेश हैं वो तो है ही, लेकिन इन्होंने अपनी एक सरकार यहाँ पे गठित कर दी, जिसके तहत इन्होंने क्या करा, एक व्यक्ति थे हीरा सिंह, इनको पांच सरकार की उपाधि दे दी, बैजराम इनको तीन सरकार की उपाधि दे दी, और इनकी जो ये सरकार थी इसका जो मेन मकसद था, इनकी जो मेन डिमांड थी वो ये थी वन अधिकारों की वापसी, यानी कि जो हमारे अधिकार है वन अधिकार वो हमें वापस दिए जाएँ, ये इनकी मेन मांग थी। ये जो इन्होंने सरकार गठित करी ये इन्होंने नेपाल की तर्ज पर करी। जैसे नेपाल दरबार होता था, ये जो पांच सरकार है और तीन सरकार है, ये नेपाल में कोई उपाधि रही होगी वही उपाधि इन्होंने अपने ऊपर धारण करी। तो आपको ध्यान रखना है समांतर सरकार का गठन किसकी तर्ज पर किया गया, नेपाल की तर्ज पर किया गया, 1930 के अंदर किया गया। तीन व्यक्ति इससे इंपॉर्टेंट थे, एक हरि सिंह थे जिनको पांच सरकार कहा गया, बैजराम तीन सरकार कहा गया, और तीसरे व्यक्ति थे दयाराम जिन्होंने आज़ाद पंचायत का गठन किया। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर 1930 में तिलाड़ी कांड हुआ। आगे जाके लोग यहाँ पे जाके क्या हुआ, जो टिहरी रियासत थी उसके खिलाफ भी लोग भड़कने लगे। उन्होंने बोला कि वन आंदोलन तो हमें मिल ही जाएंगे अगर हम पूरी राजशाही को ही ख़त्म कर देंगे। तो फिर लोग जुड़ने लग गए अलग अलग आंदोलन के साथ जो उस समय चल रहा था टिहरी राज्य को अलग करने के लिए, टिहरी में प्रजातंत्र की स्थापना को लेकर। तो टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना की गई 23 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को देहरादून के अंदर। किसके नेतृत्व में की गई आपको पता है, श्रीदेव सुमन के नेतृत्व में की गई। तो वो जो वन आंदोलन था टिहरी का, जो वनों के लिए लड़ रहा था, अब वो यहाँ पे इनके साथ जुड़ गया। वो जो गुस्सा था वो इनके साथ जुड़ गया, जिससे इनको और ज़्यादा समर्थन यहाँ पर मिला। और इसका रिजल्ट ये हुआ आखिर में जाके कि जब भारत आज़ाद हुआ तो टिहरी भी ज़्यादा दिनों तक शासन नहीं कर सके। टिहरी के जो राजा थे मानवेंद्र शाह, वो ज़्यादा दिनों तक शासन नहीं कर सके। भारत के आज़ाद होने के बाद 1 अगस्त 1949 को टिहरी को भारत के अंदर उन्हें विलय करना पड़ा। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, टिहरी भारत में कब शामिल किया गया, 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। और टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना होती है देहरादून के अंदर, ये भी आपको याद रखना है।
तो फ्रेंड्स ये था हमारा उत्तराखंड के अंदर हमारे वन प्रबंधन और वन आंदोलन। हमने उत्तराखंड के भी देखे, हमने टिहरी गढ़वाल के भी देखे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, फैक्ट आपको अच्छे लगे होंगे और जो तरीका है वो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, नीचे कमेंट करें, जो मैंने आपको क्वेश्चन पूछे हैं उनके बारे में ज़रूर बताएँ और वीडियो कैसी लगी इसके बारे में भी ज़रूर बताएँ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और साथ ही Facebook पर हमें हमारे साथ ज़रूर जुड़ें। Facebook का नीचे मैंने लिंक दिया है, पेज को जाके लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you friends.